इस रिकॉर्ड तोर एतिहासिक जन्विश्वास महारेली में उपस्तेत राष्ट्य जनता अदल के राष्ट्य अध्यच अमारे पिता आदर्ने श्री लालू पिशाद यादर जी कॉंग्रेस पार्टी के राष्ट अध्यच आदर्ने मलिका अर्जुन खरगे साहब जी कॉंग्रेस पार्टी के नौजवानों के नेता आदर्ने राहूल गांधी जी यूपी के भावी मुख्य मंत्री आदर्ने अखलेश यादव जी सीता राम यचुरी सहाब जी दिपांकर सहाब जी दी राजा जी बहागडबंधन के सभी नेता गन पददिकारी गन कारिकरता गन बिहार के दूर दरास से आई हुए सभी लोगों का आज के कारिकरम में आप लोगों का हाथ जोड़ करके आप सब लोगों का स्वागत करते हैं आप सब लोगों का अभिनंदन करते हैं और बिहार की पावन मिट्टी का वंदन हम करते हैं आप सब लोगों को को सलाम है प्रणाम है आदाब है और बड़ों का चंपस्ट करते हैं माताय बेनों को प्रणाम करते हैं बच्चों को धेल सरा प्रेम और हमारे उम्र के नौजवान भाईयों को यहीं से गले लगाते हैं जहां तक मेरी नज़र जारी है केवल लोग ही लोग नज़र आ रहे लग रहे समुद्र हो चुका है मैदान में तो इतने लाखों लाग दस लाग से जादा लोग आ गया है लेकिन सरकों पर पट्टर के कई लोग अभी बाहर फसे हुए है प्रशाशन ने राध बर तंग किया लेकिन फिर भी आप लोगों ने मजबूत इरादे के साथ आप सब लोगे आए तो आप सब लोगों का हम धन्यवाद करते हैं 3500 किलोमेटर हम लोगों ने दस दिन में पुरे बिहार घूमने का काम किया और आप लोगों को हमने आमंत्रन किया था कि आप सब लोग पट्टा चले और इतनी बरी संख्या में आप लोग आए हैं तो आज रिकॉर्ड तूटा है पूरी रेलियों का जो है रिकॉर्ड तूटा है यही गांधी मैदान है यहां राजजितिक रेलिया तो होती थी लेकिन जब तेजश्वी 17 महीने सरकार में था तो नौकरी का भी रेला यही मैदान से एक साथ दो लाख लोगों को हमने निक्ति पत्र बटवाया था याद है कि नहीं है तो रोजगार मेला भी रोजगार रेली भी हम लोगों ने इस धत्ति पे किया है उसलिए आप सब लोग जो विश्वास के साथ आए हैं अपने भाई को अपने बेटे को आप शिवाद देने के लिए इसके लिए आप सब लोगों को हम धन्यवाद देना चाहते हैं आप सब लोग जानते हैं चाचा जी पलट गए हैं लेकिन पलट गए तो जहां भी रहें सुखी रहें आप लोग तो जानते हैं हम आप से पूछना चाहते हैं सबसे पहली बार आपने किस के मूँ से सुना था दस लाद नोकरी का पत्ता में बिहार में पोश्टर लगवाने हैं नितीश कुमार जी हमारे आदर दिया हैं हमारे चाचा हैं हम उनका आदर करते हैं सम्मान करते हैं बुज़ुना से आएगा पैसा अपने बाप के पास से ला करके बेतन बाते हैं और संभाव हैं सोचो जो सत्रा साल में नहीं हुआ उसी मुख्यमंत्री से उनीके हाटों सत्रा महीनों में हमने इसी मैदान में लग्पत पाच लाक लोगों को सरकारी नौकली हम लोगों दिलवाने का काम किया महां गधबन्दन के साथियों भी धन्यवाद देतेि कि प्रिच्टितिती में भी गोण время ने हमारा साथ दिया लेफ्ट की पाठियां कान्ग해서 पाठियों और लेकिन सत्रा महीने में हम लोगो हुझने 24 पचक बढ़ाया पिछले भाईो का बाराया हम लोग ने दलिग महाधरिक भाईों का बढ़ाया हमने आदिवासी भाईयों का बनाया जो काम अजाधी के बाद से अब तक नहीं हुआ था किसी सरकार ने रही किया था उस काम को बीहार बे हम लोगों ने करके दिखाया केवल सत्रा महीने हुमें शिक्षा मित्र हों विकास मित्र हों टोला सेवक हो तान्मी मर्कज के लोग हो आंगनभारी हो उन्सब के मान देव को हम लोगों ने बढ़ाने का काम किया दुगुना किया मंता आशा का भी फाइल हम कर चुके हैं लेकिन मुखमांती जी कई माहिनों स्वास रुबाग से एक लाग तीस हदार का पबलिक हैल्ट केटर का फाइल दबार करके रखे हैं लेकिन कितना भी दबाएंगे तेजे श्वी खाना है आपकी लगाई में आपको आपका अधिकार दिला करके रहेगा तो इस लगाई में साथ है कि नहीं है दोनों हाथ उट करना के बताएए अगर आप साथ दोगे तो तेजेश्वी मरं मिटन को तैयार है आपके लिए कुछ लोग कहते रहते हैं कि माई की पार्टी है मुसल्मान एदब की पार्टी है हम कहना चाहतें माई के साथ-साथ बाप की भी पार्टी है ये माई बाप की पार्टी है, B से बहुजन, A से अगरा, दूसरे A से आधियाबादी, महिला, और B से पूर, यानि बाप, यानि माई बाप, A to Z की पार्टी है ये और B बाप हमारी जनता है, आप ही हमारी प्रेटबा हैं, आप सब लोगों का आशिर्वाद हमेशा, आप लोगों का मिलता रहा है, उसी ताकत के बदलत, आगे की लगाई हम लोग लग रहे हैं तो आप लोगों का साथ है ना, विश्वास दिनाते हैं अपनों, और R.J.D. का मतलब, मोदी जी कुछ भी कहते रहें, लेकिन R.J.D. का मतलब है, R.J.D. का मतलब है, R.J.D. से राइट्स, यानि अधिकार, J.D. से जॉब, मतलब नोक्रिया, और D. से डेवलिप्मेंट, मतलब विकास, यानि अधिकार, लोक्रिया, विकास, राइट्स, जॉब, डेवलिप्मेंट, ये है R.J.D. का मतलब, D.J.P. के लोग जगा जगा तोड़ फोड़ करते रखते हैं, इस तिन सरकालों को तोड़ लिया जाता है, अरे, कुछ विदायक इधर से उधर कर दे, कोई फ़र्क नहीं पढ़ने वाला है, लेकिन जनता को कहां से खरी देगे, जनता जवाब देगी, जवाब दीजेगे ना, कुछ लोग दर के कारण, कुछ लोग लालच के कारण, घुटने टेकते हैं, मौदी जी क्या आगे, बाट पा क्या आगे, लेकिन मुझे गर्व है अपने पितापार, कि किसी ने बहे से बनी में मुझा आई, कितना भी डराया गया, कितना भी कोशिश किया जुकाने का, लेकिन हमारे पिताँ ने जनने का काम किया, कभी जुके नहीं, कभी डरे नहीं, और हम रिश्वात दिलाते हैं, जब लालू जी नहीं दरे, तो उनका बेटा दरेगा, लरेंगे आख्री सास्ता, ये विचार धाना की लराई है, और आप सब लोगों को साथ आना होगा, सबी समाजवादी भाईयों को साथ आना होगा, कभी राहो जी को एडी का समन, अभी देखिए उत्तर प्रदेश में घडबंदन हुआ, हमारे बड़े भाई को तुराच CBI के लोग आगे, अकिले जी को समन भेज दिया, हमारे तो पुरे परिवार को समन भेज आई, लेकिन हम लोग दरने वाले लोग नहीं हैं, ये बीजेपी के आईटी सेल वाले लोग से हम लोग दरेग नहीं, ना जुकेंगे, जंता की लगाई में, जंता के साथ खड़े रहेंगे, आप सब लोग वाशिंग मशीन तो सुनते थे, वाशिंग मशीन, कितना बहा से बड़ा भी भ्रस्टचारी जो होगा, वो बीजेपी में जाता है तो उसका धुराई हो जाता है, साफ हो जाता है, लेकिन बीजेपी वाशिंग मशीन के साथ साथ दस्टमिन वाली पार्टी हो गई है, कूरादान हो गया है, सब पार्टी का कूरा जाकर के बीजेपी में चला जा रहा है, उसलिए ये वाशिंग मशीन के साथ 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 दस्टमिन वाली पार्टी है, कि एक फाउंड माउथ है अना आप चला बोलता है और दूसरा जो है लाउड माउथ है बर्बोला है लेकिन आप सब लोगों को बोलेगे कि यह जो उत्मुक्तमक्त इजिन को बनाया है जो बर्बोले है चौधा साल से चुनाओं नहीं लड़े है चुनाओं नहीं लड़े और लड़े और जीते हैं तो आरजेडी से लड़े है और जीते हैं आखरी बार भी अरे हमोरे चाचा तो पंटी मुआते ही है लेकिन समराज शौदी भी काम नहीं है पात पंट पाती बदल चुके है और आज तक चुनाओ नहीं लड़े तो ज्यादा हम लोग क्या कहें लेकिन मोदी जी आये थे कर यहां क्या बोल करके कहें वही जुमला वही बक्वास की बाते जुट प्रचार हम तो शुरू से कहते है मोदी जुट बोलने के फैक्टरी है मैनुफैक्शनर है मोदी जी होल सुलर के साथ डिस्ट्रिब्यूटर भी है जुट बोलने के आप लोगों ले पिछले बार 40 में से 49 MP 20 AP को जिताया आज यहाँ बिहार के जुले जिले से हर लोग आए बाज़पा के सांसतों से पूछना कि उनके जिलाब पाज़पा के लोगों ने क्या किया बताओ मोदी जी ने कोई करखा ना दिया कोई नौक्रिया दी पलाइन रोता गरी भी बिटता गी क्या महगाई कम की कहां से फिर बियार को विशेश राज का दर्जा देना था वो भी नहीं दे पाएं जरा सवाल किजेगा कि आप कहते थे दो दो करोर रोजगार देए पंदर पंदर लाग रुपया ठाता में देगे क्या हुआ इसलिए आने वारे समय में आकलन करके आप लोग निर्ना लिजेगा और वोट देने का काम किजेगा तो आप सब लोगों को ये कहना है कि भासपा के लोग गोबर को भी गाजर का हलुआ दे करके परोज़ देते हैं इतना जूढ बोलती है जोग बता गोबर को गाज़र का हलुआ बना करके दे देते है परोज़ देते है जूढ घा रोग है ये लोग इसलिए करनायत ये प्रधाल मत्यीं बोल रहे थैं हमारे पिता के बारे बें हमकोос कहाएं दारेक्ट बोले कि अपने पिता का नाम क्यों नहीं लेता है अपने पिता का काम क्यों नहीं इंगी राता है मोड Kaw тов थोड़ा कान खुल के सुनिये कि इसी दो Raw की धर्टी से हम बोल रहे हैं ले अपने पूब ना आज उसका जवाब देने हमाए है चेश्मा साफ कर लिजिए खोल के ये नजारा देखो जन सलाब है मोदी जी जड़ा बताईए नब्वे अजार करोर का मुनाफा यूपी एवन में हुआ था लालू जी ने एप्यासिक काम किया आस तक रेल में को मुनाफा नहीं हुआ था लालू जी ने नब्वे अजार करोर का मुनाफा बार्तिय रेल को दिया था थोड़ा आप बता दे आपने दस साल में कितना मुनाफा दिया जनता को दिया रेल्वे को दिया या पुन्जी पती को दिया किसको दिया रेल्वे का निजी गिरन कर लिया अब बात करते हैं कि लालू जी ने क्या जितने आगиколी भाई था सब को नोके हम की ओर को काम किया आपने की तरह कुली भाई को क्या क्या जरा वो नगव कर दो कि यह तो गलगपा लालो जी ने हो गलगपवाएं कुलौर रेलवे में तक कुमार भाई सब को रोजगार मिले ये काम किया लालू जी ने आपने क्या किया बिहार में चक्ता करखाना से लेके कई देल में का तीन चार ठैक्टरी दिया आपके रहते वे दस साल आपने क्या किया अरे लालू जी मुक्मंदी थे जो देश में कभी नहीं हुआ मांसिक गुलामी से मुक्ती लालूजे ने दिलाया दिहान में सबाजिक नयाय करके दिखाया गरीबों को आवास दिया आज कोई भी गरीब नब्बे के बाद अपना अधिकार के लिए लड़ना जानता है अज़ी पिछला लड़ना जानता है दलत लड़ना जानता है, अधिवासी लड़ना जानता है, अच्छे के बाइल लड़ना जानते है अब कोँई चपल उतुआ देगा, अब कोई कुवा का पानी नहीं पीने देगा अरे अब कुवा का पानी नहीं दस दस को कुवा बना लेगा अर जरुवत परे तो उन्हीं लोगों का पानी पिला देगा क्या बात करते हैं ये लोग उसले बातपा के लोग के वर बकवास बोलते हैं जूट बोलते हैं बोलते हैं परिवारवादी लोग है परिवारवादी लोग है अरे पीछे समराज चोदरी बेठे वे हैं रामभिलाज पास्वान जी के भाई बेठे वे हैं पारशी कही नेता ब को मंतरी बना दिये वह परिवारवाद नहीं है तो इसलिए ज्यादा कुछ इन लोगों पर हम नहीं कहिंगे लेकिन मानने नितीश कभार जी कि यूटन जो लिए है समझे कि अब हमको लगता है कि राज सरकार को इंशोरेंस अभीमा करा लेना चाहिए हम मोदी जी कल कहने से मोदी की बड़ी मजबूत गारंटी है मोदी की गारंटी मोदी की गारंटी अरे मोदी जी जड़ा हमारे चाचा का गारंटी लेकर दिखाओ क्या हमारे चाचा का गैर्टी ले सकता है कोई अज़े बताओ कोई ले सकता है क्यों जब चाचा बोल रहते कि अब हम नहीं जाएंगे कहीं अब हम यहीं रहेंगे और जीवर तो मोदीदी हसने लग गए क्यों हस रहते भाई मोदीजी क्यों हस रहते और हमारे चाचा को बार बार ये क्यों बोलना परता है कि हम जो है अब कहीं नहीं जाएंगे मर जाएंगे, मिट जाएंगे मिट्टी में मिल जाएंगे लेकिन अब हम कहीं नहीं जाएंगे एक गाना सुने है आप लोग दितिक रोशिन का फिल्म का गाना है इधर चला बे उधर चला इधर चला जाने कहा बे इधर चला अरे अरे फिसल गया अरे चाचा जी चलिए आप बुज़ोर गया आपको यहीं से हाजोरत के पदाम लेकिन एक बात ते हैं जद्यू दोजार चौबिस में खत्मा हो जाएगी यह मेरा कहना है बताओ सची बात है कि नहीं जद्यू का कोई भविश है क्या कोई भविश नहीं है आप इधर चलिए अब आपका कुछ बचबे नहीं करेगा तो आप फिसल जाओगे कहीं के नहीं रहोगे तो इसलिए आप सब लोगों को यह कहना है एक तरह इन लोगों का घटबंधन जो है एक तरह फिरका प्रस्त है और उसके साथ मौका प्रस्त है लोग है एक तरह फिरका प्रस्त एक तर कुछ हम नहीं कहेंगे लकिन आप तेजश्वी से प्यार करते हैं हाथ उठाके बोलो तेजश्वी से प्यार करते हो मेरी एक बात मानोगे हाथ उठाके मेरा एक काम कीजिएगा कि आप सब लोग गरीबों को जोलने का काम किजे दलित भाईयों को सम्मान दीजे उनके दुख, सुक में पासी पिछडों का, दिवासी भाईयों का अब चक्यक भाईयों का भागिदार बनोगे बताओ हाथ उटाओ के बताओ बनोगे ना तो हम जादा कुछ नहीं कहेंगे अब आप लोगों कोई काम करना पड़ेगा काम किजेगा ना हम भी साथ रहेंगे साथ साथ मिलके काम करेंगे तो जादा कुछ ना कहते हुए सभी हमारे वरिश देता, सब लोग यहाँ है, राहुल जी है अकले जी है, खरके साहब हैं, जी राजा साहब यह चुरी जी, दिपाविकर जी लालू जी, आप लोगों के सबच बात रखेए तो आम नीशन्द शब्दों के साथ आप सब लोगों का स्वागत करते हैं आप सब लोगों को धेरो धन्यवाद देते हुए, अपनी बात को विणाम देते हैं मेरे साथ नारा लगा करके, हम अपनी बात को सबाब करेंगे, हम बोलेगे भाजपा भगाओ दोनों हाट उठा के बोलिएगा, भाजपा भगाओ भाजपा भगाओ भाजपा भगाओ बहुत बहुत धन्यवाद, बियार की जन्ता जन्दा बाद बियार की जन्ता जन्दा बाद बियार की जन्ता जन्दा बाद बहुत बहुत धन्यवाद सभी पार्टी के कारे करताओं को, महागट बंदन के साथियों को, इतने कम समय में, आप सब लोगों ने आयो जन्द किया, सभी कारे करताओं को पदादिकारियों को विधायकों को एंपियों को सब को हम धन्यवाद देते हैं इसरैली के सफलता के लिए जय हिर जय बिहार